दोस्तों, क्या आप कोई ऐसी वेस्टर्न कंट्री में काम करना चाहते हो जहां पे फर्स्ट लैंग्वेज इंग्लिश हो और आपको वेजेस भी बहुत अच्छी मिले? तो दोस्तों, न्यूजीलैंड एक ऐसी ही कंट्री है, यहाँ पे एक नया वीजा निकला है जिसको बोलते हैं recovery visa. और दोस्तों, सबसे बढ़िया बात यह है कि इस वीजा का प्रोसेसिंग टाइम सिर्फ वन वीक है। विद इन वन वीक आपका वीजा प्रोसेस हो जाता है। तो इस वीडियो में हम सारी चीज समझेंगे कि ऐसा क्यों होता है। ये वीजा न्यूजीलैंड की सरकार ने इंट्रोड्यूस किया है इमीडिएट रिक्वायरमेंट्स को फिल करने के लिए। ऐसे बहुत सारे एरियाज रहते हैं जहाँ पे फ्लड्स या साइक्लोन्स आते हैं या जहाँ पे जॉब की क्रंचेस बहुत ज्यादा आ जाती है, ये उन एरियाज को टारगेट करने के लिए है। इस वीजा से न्यूजीलैंड का जॉब मार्केट बैलेंस में रहेगा। इसका प्रोसेसिंग टाइम सिर्फ वन वीक है। विद इन वन वीक आपको वीजा मिल सकता है। और इससे भी बढ़िया बात यह है कि वीजा का कॉस्ट आपका जीरो रहता है। तो दोस्तों, जो आप recovery visa की फी पे करते हो, विद इन 15 टू 25 डेज आपको उसका रिफंड आपके अकाउंट में ऑटोमेटिकली मिल जाता है। न्यूजीलैंड में आपको पीआर दो साल में भी मिल सकती है। और सबसे बढ़िया बात यह है कि आपको ज्यादातर employer free food, flight ticket और अकोमोडेशन भी प्रोवाइड करने को रेडी है। इसी वजह से आपका कोई भी कॉस्ट नहीं लगता। The only thing that is certain is आपको एम्प्लॉयर की तरफ से जॉब लेना पड़ता है। तो इस वीडियो में हम ये सीखेंगे कि आप एम्प्लॉयर की तरफ से जॉब कैसे ले सकते हो और अगर आपकी एजुकेशन पांचवी पास या उससे ज्यादा है तो आप ट्राई कर सकते हो। न्यूजीलैंड में सैलरी भी बहुत अच्छी है। आपकी सैलरी पर मंथ थ्री थाउजेंड डॉलर से टेन थाउजेंड डॉलर भी हो सकती है। जब आपको न्यूजीलैंड के एम्प्लॉयर की तरफ से जॉब मिल जाता है तब आपको एम्प्लॉयर सप्लीमेंट्री फॉर्म भरना पड़ता है जिसको बोलते हैं I N G one three seven seven. ये जैसे ही आप फॉर्म भर लेते हो तो एम्प्लॉयर एग्री कर लेता है कि आपको स्पेशल पर्पस के लिए बुलाया जा रहा है। इस वीजा का स्टे सिक्स मंथ या उससे ज्यादा होता है और ये वीजा का ड्यूरेशन आप एक्सटेंड भी करवा सकते हो। इसको बोला जाता है accredited employer work visa A E W V. इसमें कोई एजेंट की जरूरत नहीं है। आप घर बैठे बैठे jobs के लिए अप्लाई कीजिए, आपको एम्प्लॉयर ही सारी प्रोसेस करके देगा। ये वीजा न्यूजीलैंड की सरकार ने इंट्रोड्यूस किया स्किल शॉर्टेज की पूर्ति करने के लिए। तो गाइस, इस वीडियो में हम एलिजिबिलिटी क्राइटेरियाज के बारे में बात करेंगे और एम्प्लॉयर को आपकी तरफ से क्या-क्या चाहिए उसके बारे में बात करेंगे, कौन से कौन से jobs इसके लिए एलिजिबल है उसके बारे में बात करेंगे और आपको इन jobs के लिए कैसे अप्लाई करना है उसके बारे में भी इस वीडियो में पूरा डिस्कशन करेंगे। बाय the way, अगर आप इस चैनल में नए हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन भी दबा दीजिए ताकि आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिलेगा जब भी मेरा कोई वीडियो अपलोड होता है। मैं work visa, study visa and overseas job opportunities के ऊपर वीडियोस बनाते रहता हूँ। और अगर आपको कोई भी पेड सर्विसेज चाहिए तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी अप्रोच कर सकते हो। ऑब्वियसली उसके कुछ नॉमिनल चार्जेस रहेंगे। तो गाइस, ऐसा मौका बहुत कम मिलता है जिसमें आपको अर्जेंटली हायर किया जा रहा है, एम्प्लॉयर ही सब कुछ पे कर रहा है और जो वीजा की फीस आप पे कर रहे हो वो आपको पंद्रह से पच्चीस दिन में रिफंड भी हो जाती है। मतलब आप जीरो कॉस्ट पे जा रहे हो। और दोस्तों, न्यूजीलैंड एक बहुत ही अच्छी कंट्री है। यहाँ पे प्रीडोमिनेंटली इंग्लिश बोली जाती है, तो आपको कोई एक्स्ट्रा लैंग्वेज भी सीखने की जरूरत नहीं है। अगर आपको इंग्लिश आती है वो मोर देन इनफ है। और आपको इंग्लिश का नॉलेज, बेसिक नॉलेज होना चाहिए, मतलब आप कम्युनिकेटिव इंग्लिश बोल पाओ। आप अपने जॉब रिलेटेड जो चीजें समझाना चाहते हो और जो चीजें समझना चाहते हो वो आप समझ पाते हो, भले ही टूटी फूटी इंग्लिश हो, उतना चलता है। जब आप न्यूजीलैंड में रहने लग जाओगे तो ऑब्वियसली आपकी इंग्लिश में फ्लुएंसी भी आई जाती है। तो एम्प्लॉयर को आपसे कम्युनिकेटिव इंग्लिश चाहिए और फिफ्थ पास या उससे ज्यादा आपकी पढ़ाई हुई है तो आप ट्राई कर सकते हो। ऑब्वियसली आपकी एजुकेशन के हिसाब से ही आपको जॉब प्रोफाइल सेलेक्ट करनी है। अगर आप इंजीनियरिंग जॉब पे जा रहे हो तो ऑब्वियसली आपके पास इंजीनियरिंग की डिग्री होनी चाहिए। अगर आपकी एजुकेशन पांचवी, छठवीं, आठवीं या दसवीं पास ही है तो आप हाउसकीपिंग वर्क में जा सकते हो, पैकेजिंग वर्कर के काम में जा सकते हो, फैक्ट्री वर्कर के काम में जा सकते हो, फूड काउंटर अटेंडेंट के रूप में जा सकते हो, डिश वॉशर के रूप में या किचन हेल्पर के रूप में जा सकते हो। अगर आपकी एजुकेशन टेंथ से ट्वेल्थ पास तक है तो आप कैशियर के रूप में भी जा सकते हो। आपको स्टोर कीपर या स्टोर सुपरवाइजर के रूप में भी काम मिल सकता है। वेयर हाउस में वेयर हाउस सुपरवाइजर या वेयर हाउस एसोसिएट के रूप में काम मिल सकता है। लॉजिस्टिक सुपरवाइजर के रूप में काम मिल सकता है। इनफैक्ट दोस्तों, हेल्थ केयर सेक्टर में भी बहुत सारे काम है। न्यूजीलैंड में हेल्थ केयर सेक्टर को बहुत ज्यादा प्रायोरिटी दी जाती है। तो अगर आप nurses, care givers, physiotherapist, psychologist, psychiatrist, general practitioner, surgeon या डेंटिस्ट हो तो आपके बहुत ही अच्छे चांसेस है। इनफैक्ट अगर आप किंडरगार्टन टीचर हो, किड्स स्कूल में पढ़ा रहे हो, तो भी आपके बहुत अच्छे चांसेस है। आप अगर न्यूजीलैंड में छोटे से छोटा भी काम करते हो तो आपकी मंथली पे three thousand dollars and above होती है। और अगर आपका वर्क एक्सपीरियंस अच्छा है तो आपकी वेजेस सेवन थाउजेंड डॉलर्स से टेन थाउजेंड डॉलर पर मंथ भी हो सकती है। तो दोस्तों, सबसे पहले हम एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में बात कर लेते हैं। सबसे पहले आपके पास एक पासपोर्ट होना चाहिए जिसमें सिक्स मंथ एंड अबव की वैलिडिटी बची हो। आपको पुलिस क्लियरेंस सर्टिफिकेट की जरूरत पड़ती है। आपको एक वैलिड वर्क कॉन्ट्रैक्ट होना चाहिए, मतलब आपको एम्प्लॉयर की तरफ से जॉब ऑलरेडी मिल चुका है, आपको वर्क कॉन्ट्रैक्ट मिल चुका है। आपका किसी भी कंट्री में ट्रैवल बैन नहीं होना चाहिए। आपको सफिशिएंट फंड बताना जरूरी है that you can support yourself. It can be as low as eight hundred dollars. ये डिपेंड करता है, अगर आपको एम्प्लॉयर ही सब कुछ प्रोवाइड कर रहा है तो आपको एट हंड्रेड से थाउजेंड डॉलर मिनिमम बताना पड़ सकता है। और अगर आपको एम्प्लॉयर सब कुछ प्रोवाइड नहीं कर रहा है तो आपको twenty five hundred dollars and above show करना पड़ता है अपने बैंक अकाउंट में। फिर आपको अपनी ट्रैवल आइटनरी बतानी पड़ती है, मतलब आप कहाँ पे रुकने वाले हो उसकी बुकिंग दिखानी पड़ती है, आप कौन सी फ्लाइट से जाने वाले हो वो बताना पड़ता है, आपका पर्पस बताना पड़ता है, जैसे अभी आपका पर्पस रहेगा काम करने के लिए, वर्क पर्पस है। ये सब आपको एक ब्लैंक पेपर में लिख के बताना पड़ता है विथ अटैचमेंट्स। तो अब एम्प्लॉयर को आपकी तरफ से क्या चाहिए, what they need from you. तो एम्प्लॉयर को आपकी तरफ से बेसिक नीड्स चाहिए, जैसे आपकी हेल्थ अच्छी होनी चाहिए, you must be in good health, आपका कैरेक्टर अच्छा होना चाहिए, मतलब आपको पुलिस क्लियरेंस सर्टिफिकेट की जरूरत पड़ती है, आपका जेन्युइन इंटेंशन होना चाहिए न्यूजीलैंड में काम करने के लिए, आपको टाइम स्पेसिफाई करने की जरूरत है कि आप कितने टाइम तक रहने की सोच रहे हो न्यूजीलैंड में, आपको एम्प्लॉयर सप्लीमेंट्री फॉर्म भरना पड़ता है जिसको बोलते हैं I N G one three seven seven, और आपको अपनी ट्रैवल अरेंजमेंट्स करने की जरूरत पड़ती है। Most of the time employer ही आपके बिहाफ पे ट्रैवल अरेंजमेंट करके दे देता है। अगर एम्प्लॉयर नहीं करता है तो आपको खुद करना पड़ता है। तो दोस्तों ये थे कुछ रिक्वायरमेंट्स एंड क्राइटेरियाज। अब आपको एक बात समझने की जरूरत है कि अगर आपको न्यूजीलैंड में कहीं पर भी जॉब्स के लिए अप्लाई करना है तो सबसे पहले आपके पास एक इंटरनेशनल स्टैंडर्ड का सीवी एंड कवर लेटर होना चाहिए। उसके बिना आप कहीं पर भी अप्लाई नहीं कर सकते हो। और कंपटीशन भी रहता है, आप जहां पे भी अप्लाई कर रहे हो वहां पे 100, 200, 500, 1000 लोग पहले से ही अप्लाई कर चुके होंगे। तो जब तक आपका CV and cover letter stand out नहीं होता है तब तक आपके चांसेस जीरो होते हैं। इसी वजह से आपको अच्छी क्वालिटी के सीवी एंड कवर लेटर की जरूरत है। आप इसको इस तरीके से देखिए कि अगर आप बुक स्टोर पे जाते हो तो सबसे पहली चीज आपको अट्रैक्ट क्या करती है, बुक का कवर और बुक का टाइटल। अगर कवर का डिजाइन अच्छा है, टाइटल अच्छा है, तभी तो आप बुक खोल के देखोगे कि उसके अंदर क्या कंटेंट है। सेम वे अगर आपका सीवी अच्छा है तभी एचआर आपके सीवी में इंटरेस्ट लेगा। सिर्फ सीवी बनाने से ही कुछ नहीं होता है, आपका सीवी कीवर्ड फ्रेंडली भी होना चाहिए। आजकल एचआर के पास ज्यादा टाइम नहीं रहता है तो वो सारे सीवीज को कीवर्ड के अगेंस्ट फिल्टर कर लेते हैं। तो आपको अपनी जॉब प्रोफाइल के हिसाब से राइट कीवर्ड्स भी डालने की जरूरत है और आपका इंडियन स्टैंडर्ड का सीवी नहीं चलेगा। सो गाइस, अगर आपको एक टॉप क्लास का इंटरनेशनल सीवी बनवाना है तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे अप्रोच कर सकते हो। ऑब्वियसली इसके नॉमिनल चार्जेस रहते हैं। मेरी इंस्टाग्राम आईडी है Limitless Mayank zero one. और अगर आप कंप्लीटली कंफ्यूज हो कि आपके लिए कौन सी जॉब प्रोफाइल सही है, कौन सी कंट्री में आपको जाना चाहिए, कौन सी वेबसाइट्स में ट्राई करना चाहिए, कौन से कौन से वीजास आपकी प्रोफाइल के रेलेवेंट है, तो आप मुझसे पर्सनल टॉक या काउंसलिंग भी बुक कर सकते हो। उसके लिए भी आप मुझे इंस्टाग्राम पे अप्रोच कर सकते हो। अब दोस्तों हम ये समझ लेते हैं कि कौन से ऐसे जॉब्स है जिनमें स्किल्स स्केर्सिटी है, कौन से ऐसे जॉब है जो हाई डिमांड में है। तो गाइस नंबर वन पे है nursing assistants and care givers. Health care sector में सबसे ज्यादा जॉब्स मिलेंगे आपको न्यूजीलैंड में। Health care workers are always welcomed in New Zealand और इसमें आपको वेजेस भी अच्छी मिलती है। आपकी वेजेस ट्वेंटी फाइव डॉलर से फिफ्टी डॉलर भी हो सकती है। ये डिपेंड करता है कि आपको कितना अनुभव है और आप अपने काम में कितने अच्छे हो, उसके हिसाब से आपकी वेजेस तय होती है। सेकंड नंबर पे है सेल्स रिप्रेजेंटेटिव। सेल्स के बहुत सारे जॉब्स रहते हैं, हर एक कंपनीज को, हर एक सुपरमार्केट्स को सेल्स रिप्रेजेंटेटिव की जरूरत पड़ती है। तो आपको sales representative, sales supervisor, sales manager इस टाइप के काम मिल सकते हैं। और इस काम में आपको सेकंड बेनिफिट ये मिलता है कि अगर आपकी नंबर ऑफ सेल्स अच्छी रहती है तो आपको एक्स्ट्रा कमीशन भी मिला जाता है। तो अगर आप कुछ चीज सेल करने में अच्छे हो तो आपको सेल्स रिप्रेजेंटेटिव के रूप में ट्राई करना चाहिए। थर्ड नंबर पे कस्टमर सर्विस रिप्रेजेंटेटिव। सीएसआर की बहुत ज्यादा जरूरत पड़ती है। आपको फ्रंट एंड का भी काम मिल सकता है, बैक एंड का भी मिल सकता है। फ्रंट एंड मतलब कॉल्स अटेंड करना, ये दोनों प्रकार के काम हो सकते हैं, टेक्निकल एंड नॉन टेक्निकल। और बैक एंड मतलब आपको कस्टमर्स की कंप्लेंट्स को मेंटेन करना, हैंडल करना और कूपन कोड्स या डिस्काउंट्स को अवेल करना। अगर कोई रिफंड रिक्वेस्ट आती है तो आपको रिफंड को वेरीफाई करना है, अगर वो रिफंड सही है तो आपको रिफंड इनिशिएट भी करना रहता है। ये काम रहता है बैक एंड का। दोस्तों थर्ड नंबर पे है welders and tile fitters. Welders और टाइल फिटर्स की बहुत ज्यादा डिमांड रहती है, इसमें आपको वेजेस भी बहुत अच्छी मिलती है। ऐसे बहुत सारे टाइल फिटर्स और वेल्डर्स है जिनकी वेजेस फोर्टी डॉलर पर आवर भी आसानी से हो सकती है। ऑब्वियसली ऐसे फ्रेशर आपको कम कमाई मिल सकती है। जैसे ही आपका अनुभव अच्छा हो जाता है तो आप forty, fifty, sixty dollar per hour भी आसानी से कमा सकते हो। फिफ्थ नंबर पे है professional drivers and delivery boys. तो गाइस ड्राइवर्स की बहुत ज्यादा डिमांड रहती है और डिलीवरी सर्विसेज की हमेशा ही वैकेंसीज रहती है। और डिलीवरी बॉय के रूप में आपको एक और बेनिफिट मिलता है कि आप अपनी कंट्री का लाइसेंस कोई इंटरनेशनल में कन्वर्ट करवा के एक साल तक इस्तेमाल कर सकते हो। और इसमें आपको पर राइड की वेजेस मिलती है, डिलीवरी बॉयज और ड्राइवर्स को टिप्स भी बहुत अच्छी मिलती है। तो आपको जितनी भी सैलरी मिल रही है उससे आप 20 से 30% एक्स्ट्रा ही अपनी कमाई मान के चलो। और जो आपको टिप मिलती है वो टैक्स फ्री रहती है, तो ये भी आपको बेनिफिट रहता है। इसमें आप डिसाइड कर सकते हो आप किस टाइम पे काम करना चाहते हो। अगर आप पीक टाइम पे काम कर रहे हो आपको एक्स्ट्रा वेजेस मिलेगी, वीकेंड में काम कर रहे हो आपको एक्स्ट्रा वेजेस मिलेगी, अगर आप हॉलीडेज में काम कर रहे हो तो आपको और ज्यादा वेजेस मिलती है। तो अगर आप डिलीवरी बॉय या कैब ड्राइवर के रूप में काम कर रहे हो तो आप अगर सही टाइम पे काम करते हो तो आपकी वेजेस forty fifty dollar per hour भी हो सकती है। फिर सिक्स नंबर पे है मेंटेनेंस एंड क्लीनिंग वर्क्स। तो गाइस हाउस कीपर्स की बहुत ज्यादा जरूरत है और मेंटेनेंस में plumbers, electricians, construction workers, furniture assemblers इस टाइप के काम आते हैं। स्पेशली अगर आप प्लम्बर हो, इलेक्ट्रीशियन हो या फिर हाउस कीपिंग में काम कर रहे हो, मतलब क्लीनर हो, तो आपके बहुत ही अच्छे चांसेस है। फिर सेवंथ नंबर पे सिक्योरिटी रिलेटेड जॉब्स। आप सीसीटीवी ऑपरेटर बन सकते हो, आप डोर सुपरवाइजर बन सकते हो, आप पर्सनल बॉडीगार्ड बन सकते हो, आप वेले बन सकते हो। सिक्योरिटी रिलेटेड काम में पहली चीज आपको वेजेस अच्छी मिलती है। सेकंड, आप अगर ओवर टाइम करना चाहते हो तो विद इन आपकी सेम कंपनी आपको ओवर टाइम भी मिल जाता है। आपके प्रमोशंस भी बहुत जल्दी होते हैं। अगर आप काम अच्छा कर रहे हो तो आपको बहुत जल्दी सुपरवाइजर भी बना दिया जाता है। और ये काम बहुत रिलैक्स्ड है, काफी टाइम आपको रेस्ट ही करना पड़ता है। आपको बस जो डेली एक्टिविटीज रहती है, जो भी लोग एंटर करते हैं उनकी एंट्री वगैरह करनी पड़ती है और आपको अनयूजुअल एक्टिविटीज को देखना पड़ता है। गाइस फिर आ जाता है मशीन ऑपरेटर्स वर्क, जैसे forklift operator, JCB, crane machine, CNC, EDM machine, lathe machine, machine line operators, इस टाइप से डिफरेंट मशीन ऑपरेटर्स रहते हैं जिनकी हमेशा ही डिमांड रहती है। अगर आप मशीन ऑपरेटर्स हो तो आपको बहुत जल्दी जॉब मिल सकता है और आपको इनिशियल से ही वेजेस अच्छी मिलती है। इसमें आप 25 से 30 डॉलर पर आवर बहुत ही आसानी से कमा सकते हो। फिर आ जाते हैं ware house and supermarket jobs. तो गाइस वेयर हाउसेस में packaging workers, picker and packer, warehouse associate, warehouse supervisor, logistic supervisor और वैन ड्राइवर्स की जरूरत पड़ती है। सेम वे सुपर मार्केट्स में food counter attendant, cashier, stacker and stocker, store supervisor, store manager, store keepers की जरूरत पड़ती है। इनफैक्ट सुपर मार्केट्स में फ्लोर मैनेजर्स की भी जरूरत पड़ती है, हाउसकीपिंग के भी काम रहते हैं, इन्वेंट्री मैनेजमेंट का काम रहता है, अकाउंट क्लर्क्स के काम रहते हैं, ऑफिस बॉयज की जरूरत पड़ती है, डोर सुपरवाइजर्स की जरूरत पड़ती है। तो सुपर मार्केट्स में हमेशा ही डिमांड रहती है। फिर आ जाते हैं इंजीनियर्स एंड आईटी प्रोफेशनल्स। तो गाइस इंजीनियर्स जैसे mechanical engineer, civil engineer, electrical engineer, electronics engineer, chemical engineer, हर प्रकार के काम है। Apart from it IT professionals की भी जरूरत पड़ती है, जैसे software developer, software tester, network support में अगर आप काम कर रहे हो, प्रोडक्शन सपोर्ट में काम कर रहे हो, सिस्टम एडमिन्स की जरूरत पड़ती है, आईटी सपोर्ट्स की जरूरत पड़ती है। अगर आप डीबीएमएस में काम किए हो, that is database management system, आप डेटा साइंटिस्ट हो, आप साइबर सिक्योरिटी रिलेटेड कुछ काम कर रहे हो जैसे एथिकल हैकर्स, अगर आप गेम डेवलपर हो, हर प्रकार के काम रहते हैं। अब इसके बाद आ जाते हैं एडिटर्स एंड डिजिटल मार्केटर्स। तो गाइस आजकल डिजिटल मार्केटिंग की हर कंपनी को जरूरत है। जिस कंपनी का ऑनलाइन प्रेजेंस नहीं है उस कंपनी को वैल्यूएबल माना ही नहीं जाता है आजकल के एरा में। यहीं पर digital marketers, advertisers, content writers की जरूरत पड़ती है। In fact video editors and graphic designers की जरूरत है, सोशल मीडिया मैनेजर्स की जरूरत है और इनकी डिमांड हर कंपनी में है। तो अगर आपको इससे रिलेटेड कुछ काम आता है तो आपको काम मिलना आसान है। ऑब्वियसली इस प्रकार के काम के लिए आपसे कुछ आपके प्रायर वर्क के बारे में पूछेंगे, तो आप पहले से ही इस फील्ड में सीखना चालू कर दीजिए और आप कुछ चीजों में काम करना चालू कर दीजिए। अगर आपका काम अच्छा है तो आपको बहुत ही इजीली काम मिल सकता है इन प्रोफाइल्स में, specially digital marketing, video editors, graphic designers and content writers में। इसके बाद last but not the least, restaurants and hotel jobs. Guys restaurants and hotels में सबसे ज्यादा डिमांड रहती है कुक्स की। उसके बाद आ जाता है हाउसकीपिंग सुपरवाइजर, फिर फूड एंड बेवरेज अटेंडेंट, फिर receptionist, event managers, night porters, chef de partie, executive chef, sous chef, stewards, commis chef, हर प्रकार के काम रहते हैं। और होटल इंडस्ट्री में हमेशा ही आपको वैकेंसीज मिलेगी, हमेशा ही स्किल शॉर्टेज मिलेगा, तो यहाँ पे भी आप इजीली ट्राई कर सकते हो। तो गाइस अब हम समझ लेते हैं जॉब्स के लिए आपको अप्लाई कैसे करना है। तो मैं अब आपको स्क्रीन पर ले जाके दिखाता हूँ कि कैसे आप इन जॉब्स के लिए अप्लाई कर सकते हो।
तो दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको एग्जांपल बता रहा हूँ सीक का। इसकी वेबसाइट है seek dot co dot N Z. तो यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने लिखा हूँ सेल्स जॉब, तो यहाँ पे मैं सीक पे क्लिक कर दिया हूँ। तो यहाँ पे आपको अब सेल्स रिलेटेड सारे जॉब दिखेंगे, जैसे territory sales manager, business development manager. अब आप यहाँ पे देख सकते हो सेल्स रिप्रेजेंटेटिव की बहुत ज़्यादा डिमांड रहती है। जैसे आपको एडवर्ड्स एंड हार्डिस रूफिंग में काम मिलेगा सेल्स रिप्रेजेंटेटिव का। वैसे ही रीजनल सेल्स मैनेजर का काम है, ये सीलोड ग्रुप लिमिटेड में है। वैसे ही जीडीएस लिमिटेड में काम है, ये सेल्स रिप्रेजेंटेटिव का है। फिर फुल टाइम सेल्स असिस्टेंट का काम है वर्साशे में। फिर ड्यूलक्स ग्रुप में भी काम है ट्रेड सेल्स रिप्रेजेंटेटिव का। अब मैं आपको एक सिंपल सा एग्जाम्पल बता रहा हूँ फुल टाइम सेल्स असिस्टेंट का काम। ये जो काम है न्यू मार्केट ऑकलैंड में है, ये रिटेल असिस्टेंट रिलेटेड काम है, ये फुल टाइम काम है। यहाँ पे आपको कॉम्पिटिटिव सैलरी मिलेगी प्लस कमीशन, मतलब आपको three thousand dollars and above मिलेगा पर मंथ और आपको कमीशन एक्स्ट्रा मिलेगा। अभी अगर आप इस काम में देखोगे तो इनको दो साल से ज़्यादा का अनुभव चाहिए, आपकी स्ट्रॉन्ग रिलेशनशिप स्किल्स होनी चाहिए और क्लाइंट के साथ लॉन्ग टर्म रिलेशनशिप मेंटेन करने आना चाहिए। अपार्ट फ्रॉम इट आपके पास कंप्यूटर स्किल्स भी होनी चाहिए और आपके पास अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए जो भी उनके प्रोडक्ट्स है, स्पेशलिटी रिटेल है, जो बिजनेस डेवलपमेंट के बारे में भी थोड़ा बहुत नॉलेज होना चाहिए। अब इनके साथ क्यों काम करना चाहिए आपको? आपको मंथली कमीशन मिलेगी, आपको पेरेंटल लीव तक मिलेगी पेड, वो भी आपको एम्प्लॉय असिस्टेंट प्रोग्राम का भी बेनिफिट मिलेगा, मतलब कोई भी समस्या है आप किसी से वार्तालाप कर सकते हो। फिर जनरस स्टाफ डिस्काउंट भी मिलता है आपको, वर्साशे का बहुत अच्छा डिस्काउंट मिलेगा। अब दोस्तों सेल्स का ही मैं दूसरा एग्जांपल आपको बता रहा हूँ, ये है जीडीएस लिमिटेड का, ये भी ऑकलैंड एयरपोर्ट में काम है। ये है काम सेल्स रिप्रेजेंटेटिव या सेल्स कंसल्टेंट बोल सकते हैं। ये है फुल टाइम वर्क। यहाँ पे आपको 25 से 30 डॉलर पर आवर मिलेगा। अब यहाँ पे अगर आप देखोगे तो इन्होंने कहीं पर भी नहीं बोला है कि आपको एक्सपीरियंस की जरूरत है। अगर प्रीवियस एक्सपीरियंस है तो अच्छी बात है, अगर नहीं भी है तो फ्रेशर्स को भी लेते हैं ये। अपार्ट फ्रॉम इट आपकी कम्युनिकेशन स्किल अच्छी होनी चाहिए, रिटर्न और वर्बल दोनों। आपको बेसिक गणित का नॉलेज होना चाहिए, मैथ का knowledge. Apart from it computer वगैरह चलाने आना चाहिए। ये फुल टाइम काम है तो आपको लीगली न्यूजीलैंड में ही काम करना पड़ेगा। अब मैं आपको कुछ हाउसकीपर वर्क्स के बारे में बता रहा हूँ एग्जाम्पल। यहाँ पे आप देख सकते हो मैरी डॉयल हेल्थ केयर में काम है हाउसकीपर का। इसके अलावा सपोर्ट सर्विसेज असिस्टेंट का काम है अरिया बे रिटायरमेंट विलेज में। ऐसे ही नैनी का काम है, नैनी मतलब हाउसकीपर ही है यहाँ पे। स्ट्राइड्स ऑर्थोपेडिक्स में है। ऐसे ही डॉटी मीडिया में भी आपको हाउसकीपर का काम मिल रहा है। ऐसे ही आप देख सकते हो बहुत सारे आपको काम है। यहाँ पे आपको 25 डॉलर एंड अबव वैसे वेजेस मिलती है। अब मैं आपको एग्जांपल बता रहा हूँ मैरी डॉयल हेल्थ केयर का काम, ये हाउसकीपिंग का काम है। ये आपको पार्ट टाइम काम मिल रहा है यहाँ पे। एनुअल बोनस मिलती है आपको। पोस्ट ग्रेजुएशन की स्टडी भी ये कंपनी आपको करा के देगी। अगर आप दूसरी कंट्री से उस कंट्री में आ रहे हो, जैसे मान लो आप इंडिया से आ रहे हो, तो आपको रीलोकेशन का कॉस्ट भी दिया जाता है, मतलब आपकी फ्लाइट की टिकट, रहना, खाना सब कंपनी की तरफ से। अब यहाँ पे आप देख सकते हो अगर प्रीवियस आपके पास हाउसकीपिंग का एक्सपीरियंस है तो अच्छी बात है। Excellent communication and organisation skill होनी चाहिए आपकी।
आपको रिस्पॉन्सिबिलिटी लेने आना चाहिए और आप पे लोग रिलाय कर पाए। फिर फिजिकल फिटनेस आपकी ठीक ठाक होनी चाहिए, आपको छोटी छोटी डिटेल्स पे अटेंशन देना पड़ेगा और आपको हमेशा ही काम एंड कर्टियस रहना है। व्हाट वी कैन ऑफर, अब ये आपको क्या क्या दे सकते हैं। सबसे पहला आपको बेनिफिट मिल रहा है कि इनकी वेरी कॉम्पिटिटिव मार्केट रेट है, मतलब आपको थर्टी डॉलर एंड अबव मिलेगा। जब भी वेरी कॉम्पिटिटिव बोले तो थर्टी डॉलर एंड अबव। इसके बाद आपको ऑनगोइंग ट्रेनिंग भी मिलती रहेगी, आपको ट्रेनिंग मिलती रहेगी, आप खुद को अपग्रेड करते रहोगे, धीरे धीरे आप सुपरवाइजर बन जाओगे। और अगर आपको आगे की स्टडी करनी है तो वो भी आपको इस हेल्थ केयर कंपनी से मिलेगा। स्टाफ का बेनिफिट आपको मिलता है। इसके अलावा आपको positive and engaging work environment मिलता है।
तो दोस्तों जैसे आपने देखा इस तरीके से आप जॉब्स के लिए अप्लाई कर सकते हो। अभी recovery visa से आपको बहुत जल्दी जॉब मिल सकता है, विद इन सेवन डेज आपका प्रोसेसिंग भी हो जाता है। एम्प्लॉयर आपको रहने खाने की भी व्यवस्था करा के देता है, आपको कोई एजेंट की जरूरत नहीं है। अगर आपकी कम एजुकेशन है तो भी आपके चांसेस है आपको न्यूजीलैंड में वेजेस अच्छी मिलती है। न्यूजीलैंड में प्रीडोमिनेंट लैंग्वेज इंग्लिश है। इस वीजा से आपका length of stay six month and above होता है, उसको आप एक्सटेंड भी करवा सकते हो। न्यूजीलैंड में और भी फायदे रहते हैं, आपके बच्चों की एजुकेशन फ्री हो जाती है अगर आपको न्यूजीलैंड की पीआर मिलती है। न्यूजीलैंड में आपको पीआर एज फास्ट एज टू इयर्स में भी मिल सकती है। और न्यूजीलैंड में बहुत सारे इमिग्रेशन प्रोग्राम्स चलते हैं, अगर आपको न्यूजीलैंड में जॉब मिल जाता है तो आपको और जल्दी भी पीआर मिल सकती है। तो गाइस अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लो, ये आपके लिए ही फायदे में रहता है क्योंकि मेरा जब भी वीडियो अपलोड होगा आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिलेगा। और अगर आपको मुझसे कोई भी पेड सर्विसेज चाहिए तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी अप्रोच कर सकते हो। So that's all for this video. I wish you all the best and see you in the next video.